Hello friends, welcome to our channel. दोस्तों, आज की इस वीडियो में मध्य प्रदेश में जो पिछली बार 2019 में CPCT का एग्ज़ाम हुआ था, उस एग्ज़ाम में जो क्वेश्चंस पूछे गए थे, मैं उन क्वेश्चनों को इस वीडियो में लेकर आया हूं। अगर आप दोस्तों CPCT Exam की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो यह क्वेश्चन आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इन्हें देखकर आपको आइडिया लग जाएगा कि किस टाइप के क्वेश्चन एग्ज़ाम में, इस एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं और आगे क्या पूछे जा सकते हैं, जिससे कि आप अपनी प्रिपरेशन को काफ़ी अच्छे से स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। दोस्तों, किसी भी एग्ज़ाम में फ़र्स्ट अटैम्प्ट में क्रैक करने के लिए बहुत ज़रूरी रहता है कि उसके उसके पुराने पिछले जो पेपर होते हैं उनको एक बार देख लिया जाए, उनको सॉल्व कर लिया जाए, यह काफ़ी इम्पोर्टेंट रहता है। दोस्तों, जो क्वेश्चन मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ वह एग्ज़ाम 3 अगस्त 2019 शिफ्ट 2 के एग्ज़ाम में पूछे गए क्वेश्चंस हैं। इसमें दोस्तों बावन क्वेश्चन कंप्यूटर से पूछे जाते हैं और एक पाँच नंबर का फिर पैराग्राफ स्टोरी बेस्ड रहता है और बाकी के तीन सब्जेक्ट से छः छः क्वेश्चन पूछे जाते हैं। टोटल मिला के पचहत्तर क्वेश्चन एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं और फिर इसके बाद हिंदी और इंग्लिश का टाइपिंग टेस्ट लिया जाता है। सभी में दोस्तों पचास परसेंट का स्कोर करना अनिवार्य होता है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं इस चैनल पर स्टडी से रिलेटेड वीडियो लाता रहता हूं और आगे भी लाता रहूँगा आप लोगों के लिए। तो सबसे पहला क्वेश्चन है दोस्तों, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में डेटा को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले ले जाने के लिए सबसे आसान तरीका कौन सा रहता है? तो ड्रैग एंड ड्रॉप विधि इसका सबसे आसान इजी तरीका रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में कक्ष में डेटा कॉपी करने के संबंध में से कौन सा कथन गलत है? तो डेटा को एक कार्यपत्रक से दूसरे कार्यपत्रक में कॉपी नहीं किया जा सकता है, इसका आंसर है यही गलत है। ठीक है। नेक्स्ट, कंप्यूटर में किसी प्रकार की जानकारी को स्टोर करने के लिए मूल प्रविष्टि क्या है? तो स्टोर करने के लिए मूल प्रविष्टि जो होती है वह फाइल होती है। एम एस एक्सेल 2007 में आप एक पंक्ति कैसे इंसर्ट कर सकते हैं? तो हम उस पंक्ति को इंसर्ट करने के लिए उस पंक्ति के शीर्षक पर दाएं क्लिक करना होता है जहां पर नई पंक्ति इंसर्ट करना चाहते हैं, और शॉर्टकट मुनि से इंसर्ट पर सेलेक्ट करना होता है, यानी कि चयन करना होता है। वर्ड रैप क्या क्या मतलब होता है? तो टेक्स्ट को स्वचालित रूप से अगली पंक्ति पर ले जाना इसका मतलब होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोष्ठक की अनुपस्थिति में ऑपरेशन का क्रम कैसे होता है? तो घातांक, गुणक या विभाजन या जोड़ या घटाव इसका ऑपरेशन का क्रम होता है। कौन सी? कोष्ठक की उपस्थिति में। नेक्स्ट, इनमें से कौन सी विधि जानकारी को कट नहीं करेगी? तो यह कॉपी करती है, कट नहीं करती है। कट के लिए C T R L plus X का यूज किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट, विंडोज में कौन सा स्रोत इन निम्न वितरित गणना ऑपरेशन मॉडल को कॉन्फ़िगर करने के लिए उपयोग किया जाता है? तो वह घटक सेवाएं होती हैं। नेक्स्ट, माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में अगले शीर्षक या बॉडी टेक्स्ट प्लेस होल्डर पर जाने के लिए कुंजी संयोजन किया जाता है, तो C T R L plus enter का यूज किया जाता है। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में कंप्यूटर टास्क बार को देखने के लिए कुंजी संयोजन कौन सा है, तो टास्क बार के लिए C T R L plus T का यूज किया जाता है। माइक्रोसॉफ्ट पावर पॉइंट में स्लाइड शो शुरू करने के लिए कुंजी संयोजन क्या उपयोग किया जाता है, किस कुंजी संयोजन का उपयोग किया जाता था, एफ फाइव के द्वारा हम स्लाइड शो को चालू करते हैं पावर पॉइंट में। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी घटना है माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में कार्यपुस्तिका की डेटा से चार्ट का मुद्रण के क्रम में सही क्रम है, तो इसका आंसर यह है कार्य कार्यपुस्तिका पर क्लिक करना होता है। फिर इसके बाद देखें कार्यपुस्तिका का अवलोकन, पृष्ठ की रूपरेखा, वांछित स्तर पर पृष्ठ को खींचकर ले जाएं, कार्यपुस्तिका पर फिर क्लिक करना, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस बटन पर सिलेक्ट करना और फिर इसके बाद मुद्रण पर क्लिक करना यानी कि प्रिंट पर क्लिक करना। माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2007 और 2010 file extension X dot X L S M से वर्गों की पहचान करता है, कौन सी, मैक्रो सक्षम के लिए। Dot X L S M macro सक्षम के लिए एक्सटेंशन होता है फ्रेंड्स। प्रोग्रामिंग कोड का एक भाग है जो माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल परिवेश में चलता है और नियमित कार्यों को स्वचालित रूप में मदद करता है, तो क्या है, मैक्रो है। नेक्स्ट, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल 2007 फाइल एक्सटेंशन से मैक्रो सक्षम वर्ग को पहचान करता है भाई, dot X L S M macro के लिए यूज किया जाता है। विजुअल बेसिक यानी कि जैसे फुल शॉर्ट फॉर्म बोला जाता है बी वी ए, स्क्रीन पर जाने के लिए शॉर्टकट क्या है, तो इसके लिए आल्ट प्लस एफ इलेवन है। विश्वसनीय वेबसाइटें आमतौर पर अपनी सुरक्षा और पहचान को परिभाषित करने के लिए किसका यूज उपयोग करती हैं, तो है डिजिटल प्रमाण पत्र का उपयोग करती हैं। जब किसी वेबसाइट के प्रमाण पत्र की समय सीमा समाप्त हो जाती है तो एक वेब ब्राउज़र उस वेबसाइट के से इनकार कर सकता है या कम से कम यूजर को चेतावनी दे सकता है, तो क्या उस वेबसाइट की एक्सेस उसमें जाने की परमिशन को बंद कर सकता है या फिर वार्निंग दे सकता है। डीपीआई का फुल फॉर्म डॉट्स पर इंच होता है। नेक्स्ट, विंडोज़ 10 पर डिस्प्ले सेटिंग में डिफ़ॉल्ट अभिविन्यास क्या है, यानी कि पेज पृष्ठ विन्यास, तो लैंडस्केप होता है। लैंडस्केप हम आपको बता देते हैं, यह पेज का लैंडस्केप होता है और पोर्ट्रेट है होता है। तो विंडोज़ 10 में डिस्प्ले सेटिंग में डिफ़ॉल्ट पृष्ठ विन्यास का होता है लैंडस्केप। ठीक है फ्रेंड्स, कंप्यूटर किस रूप में जानकारी स्टोर करता है, तो फाइल में करता है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा विंडो मेनू बार का एक भाग नहीं है, तो इंपोर्ट, बाकी के यह तीनों इसके भाग हैं, केवल इसको छोड़कर। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट, एल्गोरिदम में संदेश को मैसेज डाइजेस्ट में बदला जाता है। कौन से हैश फंक्शन एल्गोरिदम में संदेश को मैसेज डाइजेस्ट में बदला जाता है। माइक्रोसॉफ्ट पब्लिशर एप्लीकेशन का एक्सटेंशन क्या है? तो इसका extension dot P U V है होता है। निम्नलिखित में से किस कारण लेजर प्रिंटिंग प्रिंटर निष्क्रिय मोड में भी शक्ति का उपयोग करता है? तो फ्यूचर के तापमान को बनाए रखने के लिए उपयोग करता है। निम्नलिखित विकल्पों में से चौंसठ बिट प्रोसेसर समर्पित ऑपरेटिंग सिस्टम चुनें। तो चौंसठ बिट जो सपोर्ट करता है वह विंडोज सेवन है ऑपरेटिंग सिस्टम। बाकी के ये पंचानवे, नाइन्टी एट और टू थाउजेंड है ऑपरेटिंग सिस्टम। चौंसठ बिट को समर्पित नहीं करते हैं। इकाई का परीक्षण उद्देश्य क्या है? तो एक प्रोग्राम के व्यक्तिगत भागों का परीक्षण करना इसका मुख्य उद्देश्य रहता है। वर्तनी और व्याकरण के लिए शॉर्टकट फंक्शन कुंजी कौन सी है? तो इसके लिए एफ सेवन फंक्शन कुंजी शॉर्टकट है। सामने ते टी एच ई के साथ रिक्त स्थान टाइप किया, ऑटो करेक्ट ओ टाइप किया, उसे दा से प्रतिस्थापित कर देता है, या कि उसने यानी कि उसने टी एच टाइप किया और ऑटो करेक्ट उसे दा से चेंज कर देता है। तो उपरोक्त ऑटो करेक्ट के तहत इनमें से किस विशेषता के साथ प्राप्ति की जाती है? तो यह टाइपिंग की गलतियाँ और गलत लिखे शब्दों को सही करना ऑटो करेक्ट की पहचान करता है। उस कथन की पहचान करें जो केस बदलें सूची में अपर केस विकल्प के संबंध में सही है। तो क्या है? सभी अक्षरों को कैपिटल करने के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, ब्राउज़र के का उपयोग करने से उपयोगकर्ताओं को वेब पेजों पर नेविगेट करने में मदद मिलती है और वे माउस का उपयोग करके क्लिक कर सकते हैं। क्या ब्राउज़र के ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस, इसका फुल फॉर्म दोस्तों ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस होता है जी यू का। ठीक है फ्रेंड्स, गूगल ड्राइव पर निम्नलिखित में से किस आइटम को अपलोड करने की अनुमति नहीं है? तो है ब्राउज़र को अपलोड करने की अनुमति नहीं होती है। वायरलेस लैन इंटरफेस को सुरक्षित करने के लिए इनमें से कौन सा प्रमाणीकरण प्रकार नहीं है? तो डब्ल्यू पी एम सी नहीं होता है। मेल मर्ज टेम्पलेट जिसे ज़रूरत के अनुसार कस्टमाइज किया जा सके का उपयोग करने के लिए ईमेल संदेशों की मेल मर्जिंग हेतु सिलेक्ट स्टार्टिंग डॉक्यूमेंट के अंतर्गत किस रेडियो बटन का सक्षम होना जरूरी होता है? तो है किसी टेम्पलेट से शुरू करने के लिए ज़रूरी होता है।
विभिन्न प्रकार के इंटरनेट कनेक्शन के बीच की गति सबसे धीमी है किसमें? उपग्रह केबल में अच्छी चलती है, डीएसएल में भी अच्छी रहती है, लेकिन डीएसएल में एक रहता है, अगर हमेशा यह चालू रहे तो इसमें हैकिंग की समस्या ज़्यादा पॉसिबिलिटी रहती है। और फाइबर ऑप्टिकल तो फिर इंटरनेट के लिए बहुत तेज़ स्पीड प्रदान करती है। किसमें रहती है कनेक्शन की गति सबसे कम? उपग्रह यानी कि सैटेलाइट में रहती है। डाउनलोड गति के बढ़ते क्रम में इंटरनेट कनेक्शन इस प्रकार हैं, कौन से हैं? डायल अप हैं, यानी कि डाउनलोडिंग गति यानी कि स्पीड में बढ़ते क्रम में कौन से हैं? डायल अप रहता है, फिर सबसे फास्ट डीएसएल, इसके बाद फिर केबल नहीं कम रहता है डायल, सॉरी डायल अप इसमें स्लो रहता है, फिर इसके बाद आता है डीएसएल, इसके बाद केबल मॉडेम और इसके बाद फाइबर ऑप्टिक केबल। ठीक है फ्रेंड्स, निम्न में से कौन ब्रॉडबैंड कनेक्शन के लिए उपयोग की जाने वाली तकनीक नहीं है? तो डायल अप नहीं है ब्रॉडबैंड के लिए। Electronic mail internet relay chart, जिसका कि शॉर्ट नेम है आईआरसी, और तत्काल संदेश सेवा प्रेषण किस प्रकार की इंटरनेट सेवाएं हैं? तो यह संचार सेवाएं हैं। ठीक है फ्रेंड्स, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं जिसके तहत यूआरएल को सतत रूप से संशोधित और मानकीकृत किया जाता है? तो उसे यूआरएल सामान्यीकरण कहते हैं। और दोस्तों यूआरएल का फुल फॉर्म क्या होता है आपको पता ही होगा, नहीं हुए नहीं है मालूम तो आप ध्यान रखिएगा। यूआरएल का full form uniform resource locator इसका फुल फॉर्म होता है। संचार इंटरनेट सेवाओं को प्रदान करने के लिए इनमें से कौन सा संचार नेटवर्क का एक प्रकार नहीं है? तो डिजिटल संचार नेटवर्क एक प्रकार नहीं है। एक कैरेक्टर जो सामान्य रेखा से थोड़ा नीचे सेट किया जाता है किस नाम से जाना जाता है? तो इसे सबस्क्रिप्ट के नाम से जानते हैं। स्क्रीन के बाएं तरफ टेक्स्ट को संरेखित करने का शॉर्टकट क्या है? तो इसे C T R L plus left indent है, यानी कि एल। कंप्यूटर बूट खुद को रिबूट करता रहता है, इसका मतलब क्या है? तो इसमें वायरस है। ठीक है फ्रेंड्स, सीपीयू द्वारा सुलभ सबसे तेज मेमोरी कौन सी है? तो कैशे मेमोरी होती है। मेन फ्रेम या सुपर कंप्यूटर तक पहुंचने के लिए उपयोगकर्ता अक्सर किस का उपयोग करते हैं? तो इसके लिए टर्मिनल का यूज किया जाता है। विंडो प्रोग्राम में किसी फलक से किसी कार्य फलक पर घड़ी की दिशा में जाने के लिए किस कुंजी का यूज किया जाता है? तो इसे एफ सिक्स का यूज किया जाता है। सी टी आर एल शिफ्ट और आल्ट को किस प्रकार की कुंजी कहा जाता है? तो दोस्तों इसे मॉडिफायर कुंजी के नाम से जानते हैं इन कुंजियों को, मॉडिफायर। आधुनिक कार्ड रीडर एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है जो के साथ एम्बेडेड प्लास्टिक कार्ड पढ़ सकते हैं। क्या? चुंबकीय पट्टी।
के साथ एम्बेडेड प्लास्टिक कार्ड को पढ़ सकते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मानक केवल स्मार्ट कार्ड से संपर्क करने और कार्ड के भौतिक आयामों, विद्युत इंटरफेस और संचार प्रोटोकॉल सहित कार्ड और उनके इंटरफेस के विभिन्न पहलुओं को परिभाषित करता है? तो क्या है? I S O I E C इसका यह आंसर है। नेक्स्ट, एक डिजिटल कैमरा के लिए डायाफ्राम और शटर की सही मात्रा को इमेजर में स्वीकार करते हैं, क्या करते हैं? रोशनी। प्रारंभिक डिजिटल कैमरों के पीसी के साथ इंटरफेस के लिए किस पोर्ट का उपयोग किया जाता था? तो सीरियल पोर्ट का यूज किया जाता था। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन, वेब कैमरा का उपयोग निम्नलिखित में से किस चैट सेवाओं के साथ नहीं किया जाता है? तो व्हाट्सएप में इसका यूज नहीं किया जाता वेब कैमरों में, बाकी के तीनों में किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो है बावन क्वेश्चन कंप्यूटर में जो पूछे गए थे पिछली बार CPCT Exam 2019 चार तीन अगस्त के शिफ्ट टू के एग्ज़ाम में यहाँ कंप्लीट हुए। अब हम देखते हैं एक रीडिंग कंप्रेशन पूछा जाता है पाँच नंबर का, जो कि स्टोरी बेस्ड रहता है। इसमें दोस्तों आपको स्टोरी पढ़ के आंसर इसके फाइंड करना होती है, या काफ़ी इजी टाइप से आता है और इसमें आप अच्छे से पाँच नंबर गेन कर सकते हैं। और इसके बाद दोस्तों तीन सब्जेक्ट जो रहते हैं वह मैथ, रीजनिंग और जीके रहता है, जिसमें मैथ में आप थोड़ी सी अच्छी प्रैक्टिस करके इसमें भी अच्छा स्कोर कर सकते हैं। इसमें दोस्तों एज रिलेटेड चक्रवृद्धि ब्याज, अनुपात, समानुपात, लाभ हानि और चतुर्भुज प्रायिकता, इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आप यहाँ देख सकते हैं। और इसके बाद रहता है general mental ability and reasoning, यानी कि रीजनिंग, जो इसमें भी अच्छी क्वेश्चन आते हैं, टफ क्वेश्चन आपको नहीं मिलेंगे, थोड़ी सी प्रैक्टिस आपको करनी होगी और छः नंबर आपकी आराम से इसमें छः में से पाँच नंबर आप अच्छा इजीली तरीके से ला सकते हैं। और इसके बाद रहता है जीके। जीके के लिए दोस्तों इसमें आप करंट अफेयर पर ज़्यादा फोकस करिएगा, क्योंकि जीके में कोई भी निश्चित नहीं रहता है कि कहाँ से पूछ लें, क्या पूछ लें। यह वर्ल्ड लेवल के आधार पर भी पूछ सकते हैं, इंडिया से भी पूछ सकते हैं और MP के लेवल से भी पूछ सकते हैं। तो आपको इसकी अच्छी तैयारी करनी होगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो है पिछहत्तर क्वेश्चन जो CPCT Exam में पिछली बार पूछे गए थे, यहाँ कंप्लीट हुए। आशा करते हैं जानकारी आपकी हमें पसंद, आपकी आपको जानकारी हमें हमारी पसंद आई होगी। अच्छी लगी वो वीडियो हमारी तो लाइक करना ना भूलें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thanks for watching. जय हिंद।